नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है वैम्पायर हब डॉट कॉम के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे और मैं हूं आपका दोस्त अनुराग।
दोस्तों कैसे हो? फाइनली मैं एक न्यू वैकेंसी के अपडेट लेकर और इसमें हम बात करने वाले हैं जिस वैकेंसी की वो बहुत ही खास है। ये वैकेंसी आई है Indian Army से और यहाँ पे government of India ministry of defence की वैकेंसी है कॉलेज ऑफ मिलिट्री इंजीनियरिंग से और यहाँ पे बहुत सारे पोस्ट हैं। जैसे कि आप देख सकते हो अकाउंटेंट, इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक व अन्य काफ़ी सारे पोस्ट हैं। सैलरी काफ़ी अच्छी मिलती है, ऑल इंडिया वैकेंसी है, मेल या फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं। काफ़ी बड़ा नोटिफिकेशन है इसका, हम सब कुछ जानेंगे इस वैकेंसी से रिलेटेड इस वीडियो में, तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए, मैं आपको बहुत ही सिंपल शब्दों में सारे डिटेल्स दे दूंगा। तो चलिए हम शुरू करते हैं इस वीडियो को। दोस्तों यहाँ पे रिक्रूटिंग बॉडी क्या है, तो recruiting body army college of military engineering CME Pune और यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट टाइप है सेंट्रल गवर्नमेंट जॉब, केंद्र सरकार की भर्ती है। ऑल इंडिया से लोग अप्लाई कर सकते हैं। जॉब लोकेशन भी रहेगा पूरे भारत में। अगर हम बात करते हैं इसकी पोस्ट डिटेल्स की, तो दोस्तों यहाँ पे अकाउंटेंट से एक वैकेंसी है, इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक से एक वैकेंसी है, सीनियर मैकेनिक से दो वैकेंसी है, मशीन माइंडर लिथो से एक वैकेंसी है, लैब असिस्टेंट से तीन वैकेंसी है, लोअर डिवीजन क्लर्क से चौदह वैकेंसी है, स्टोर कीपर से दो वैकेंसी है, सिविलियन मोटर ड्राइवर से तीन वैकेंसी है, लाइब्रेरी क्लर्क से दो वैकेंसी है, सैंड मॉडलर से चार वैकेंसी है, कुक से यहाँ पे तीन वैकेंसी है, फिटर जनरल मैकेनिक से छः वैकेंसी है, मॉल्डर से एक वैकेंसी है, कारपेंटर से पाँच वैकेंसी है, इलेक्ट्रीशियन से दो वैकेंसी है, मैकेनिस्ट वुड वर्किंग से एक वैकेंसी है, ब्लैक स्मिथ से एक वैकेंसी है, पेंटर से एक वैकेंसी है, इंजन आर्टिफाइसर से एक वैकेंसी है, स्टोर मैन टेक्निकल से एक वैकेंसी है, लैब अटेंडेंट से दो वैकेंसी है, एमटीएस से 49 वैकेंसी है व लास्कर से तेरह वैकेंसी है। यानी कि यहाँ पे टोटल वैकेंसी है एक सौ उन्नीस। अगर हम बात करते हैं आयु सीमा की, तो दोस्तों यहाँ पे आयु सीमा मांगी गई है सिविलियन मोटर ड्राइवर के लिए अठारह से तीस साल, बाकी सारे पदों के लिए आयु सीमा अठारह से पच्चीस साल जनरल वालों के लिए। यहाँ पे एस सी एस टी को पाँच साल का, ओ बी सी को तीन साल का आयु में छूट है। अगर हम बात करते हैं एप्लीकेशन फ़ीस की, तो यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ीस बिल्कुल फ्री है, किसी के लिए कोई भी फॉर्म फीस नहीं है। तो आप सब लोग इसका फॉर्म भर दीजिए क्योंकि कोई भी पैसा लगना नहीं है। सैलरी की बात की जाए तो सैलरी यहाँ पे आपको मिलती है अठारह हज़ार रुपये से इक्यासी हज़ार एक सौ रुपये पर मंथ की। सैलरी आपको काफ़ी अच्छी मिलेगी, कम से कम आपको तीस हज़ार रुपये का अराउंड सैलरी मिलेगी हाथ में। अगर हम बात करते हैं इसके एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की, तो दोस्तों यहाँ पे बहुत सारे पोस्ट में एक्सपीरियंस है, बहुत सारे पोस्ट में एक्सपीरियंस नहीं भी मांगा गया है, तो आप पूरा क्वालिफिकेशन जानकर ही इस वीडियो को लेफ्ट करिएगा। दोस्तों यहाँ पे अकाउंटेंट के लिए बीकॉम विथ वन ईयर एक्सपीरियंस वाले अप्लाई करेंगे। इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक के लिए ITI in mechanic instrument with three year experience वाले अप्लाई करेंगे। सीनियर मैकेनिक के लिए आईटीआई इन मैकेनिक और फिटर ट्रेड और तीन साल के एक्सपीरियंस वाले अप्लाई करेंगे।
मशीन माइंडर लिथो के लिए 10वीं पास विथ 1 ईयर एक्सपीरियंस वाले अप्लाई करेंगे। लैब असिस्टेंट के लिए 12वीं पास विथ साइंस, बीएससी और पीजी डिग्री प्रोफेशनल वाले अप्लाई कर सकते हैं, कोई भी एक्सपीरियंस नहीं है। लोअर डिवीजन क्लर्क के लिए 12वीं पास अप्लाई करेंगे, टाइपिंग स्पीड होनी चाहिए कंप्यूटर पे, कोई भी एक्सपीरियंस नहीं है। स्टोर कीपर के लिए 12वीं पास अप्लाई करेंगे, 1 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। सिविलियन मोटर ड्राइवर के लिए 12वीं पास अप्लाई करेंगे, ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए, साथ ही 2 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। लाइब्रेरी क्लर्क के लिए 12वीं पास अप्लाई करेंगे, साथ ही 1 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। सैंड मॉडलर के लिए 10वीं पास अप्लाई करेंगे, 1 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। कुक के लिए 10वीं पास अप्लाई करेंगे, 1 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। फिटर जनरल मैकेनिक के लिए ITI Pass करेंगे, 1 ईयर एक्सपीरियंस होना चाहिए। मॉडलर के लिए 10वीं पास अप्लाई करेंगे, कारपेंटर के लिए 10वीं पास अप्लाई करेंगे, इलेक्ट्रीशियन के लिए भी 10वीं pass with ITI in the trade वाले अप्लाई करेंगे, मतलब कि आपको काम आना चाहिए, ठीक है, 1 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। इलेक्ट्रीशियन के लिए आईटीआई इलेक्ट्रीशियन ट्रेड वाले अप्लाई करेंगे, साथ ही 1 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। मैकेनिस्ट वुड वर्किंग के लिए 10वीं पास के साथ 1 साल का एक्सपीरियंस चाहिए होगा। ब्लैक स्मिथ के लिए ITI Pass अप्लाई करेंगे, 1 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। पेंटर के लिए 10वीं पास के साथ 1 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। इंजन आर्टिफाइसर के लिए 10वीं पास के साथ 1 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। Store keeper sorry store man technical के लिए 10वीं पास के साथ 1 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। लैब अटेंडेंट के लिए 10वीं पास के साथ 1 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। वहीं आपको एमटीएस के लिए 10वीं या फिर 12वीं पास या फिर ITI Pass अप्लाई कर सकते हैं, कोई भी एक्सपीरियंस नहीं है। और लास्कर के लिए भी कोई भी एक्सपीरियंस नहीं है, 10वीं पास अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे 10वीं पास, 12वीं पास, ITI Pass अप्लाई कर सकते हैं बिना एक्सपीरियंस के, ठीक है। ITI Pass को यहाँ पे बहुत सारे पोस्ट ऐसे भी हैं जिसमें एक्सपीरियंस है और बीकॉम वालों को 1 साल का एक्सपीरियंस चाहिए। यहाँ पे सिलेक्शन यहाँ पे बेस्ड है written test, practical test, skill test पर। और इस वैकेंसी का फॉर्म भरने का डेट है 4 फरवरी से 25 फरवरी के बीच में। फॉर्म भरना है ऑनलाइन मोड में। फॉर्म भरने का लिंक आपको मिल जाएगा पहले कमेंट में, आप इस वेबसाइट पे आ जाइएगा लिंक पे क्लिक करके, और सबसे पहले इस नोटिफिकेशन को पढ़ लीजिएगा, उसके बाद ही फॉर्म भरिएगा। फॉर्म भरने के लिए देखो यहाँ पे लास्ट में एक लिंक है, आपको इस लिंक पे क्लिक करके फॉर्म को भरना होगा। कोई सवाल होगा कमेंट करके पूछ सकते हो। इस वीडियो में बस इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।